इन दोर जिले के बेटमा में 12 बोर देसी कट्टे के साथ युवा को गिरफतार करने में पुलिस को सफलता हाथ लगी है बताया जा रहा है कि बेटमा पुलिस द्वारा सतत चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है इसी दोरान मुकबीर की सूशना पर पुलिस ने एक संदिक्त व्यक्ति को गिरफतार किया गया जिसके पास से लोडेट 12 बोर का देसी कट्टा भी जबत किया गया आरोपी से सकती से पुछताच की जा रही है कि किन गलत तिरादों को लेकर शेत्र में देसी बोर के कट्टे को लेकर आया था बेटमा से राजंदर सूर्यवन्शी की रिपोर्ट आम एसाई पवार को आहता चेकिंग ड्यूटी में लगाये गया था वो अपनी टीम के साथ कुट्टी रोड पे जो देसी सराप की दुकान है वहाँ पर आहता चेकिंग करने गए थे तब ही मुग्विर से सूचना मिली कि एक वेक्ती संदिग दवस्ता में गुम रहा है थ उसे रोक कर उनन न चेक किया थो उसके पास लोड़ेड बारावोर का कट्टा बरामत दिया है उससे पुस्ताच कर रहे हैं कट्टा लेके कहां आया और यहां पर क्यों गुम राला यह देने वाला कहा का सर्थ यह बाग शेतर का है आगर गाउं दिनेश नाम है इसका दिने पर चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें